दोस्तों, welcome in agriculture pree. दोस्तों आपका agriculture pree में स्वागत है। आज हम इस Video में बात करेंगे BSc agriculture honours first semester का पेपर की बात करेंगे कि जो 2021 का पेपर था वो कैसा पेपर आया था और कि इसमें से क्वेश्चन भी आपके फंस सकते हैं। तो इसमें आज हम बात करेंगे BSc agriculture honours examination दिसंबर 2021 की, जिसका जी एस और PB मतलब सब्जेक्ट टाइटल जो सब्जेक्ट है इसका Fundamental of Genetics. क्या है? Fundament of genetics. तो मतलब हम जे, जेनेटिक्स के पेपर की बात करेंगे जिसका कोड है ए जी एक सौ दो। पेपर कोड क्या है? ए जी एक सौ दो कोड है। और न्यू लॉन्च जो न्यू कोर्स है वो लॉन्च क्या हुआ है ये। तो इसमें बात करेंगे कि कैसे क्वेश्चन आते हैं और कितने नंबर के होते हैं और कितने घंटे में करना होता है। तो इसमें जो घंटा है वो टाइमिंग डेढ़ घंटा है, जो कोरोना की वजह से कर दिया गया था डेढ़ घंटा, लेकिन वैसे आपका तीन घंटा होता है पेपर, तीन घंटे में देना होता है और पचास मार्क्स का होता है। तो अब आपका डेढ़ घंटे में क्वेश्चन है तो क्वेश्चन भी कम करे हैं इसमें। तो बात करते हैं कैसे कम करे हैं। तो इसमें जो है सबसे पहले शर्त देखिए तीन खंडों में विभाजित है पेपर और सभी खंडों को निर्देशानुसार हल करना है। तो अब बात करते हैं खंड ए की, मतलब एक की पहले। तो इसमें अति लघु क्वेश्चन है, इसमें पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं आपके लिए। तो हिंदी मीडियम बात करते हैं हम। तो इसमें पांच क्वेश्चन तो दिए हुए हैं, पांच प्रश्न दिए हुए हैं, जिनमें से दो प्रश्न आपके लिए करने हैं और वो दो क्वेश्चन जो एक प्रश्न है वो पाँच नंबर का है और पचहत्तर शब्दों में वो आंसर देना है उनका। तो अब बात करते हैं हम प्रश्न नंबर एक की। तो प्रश्न नंबर एक में क्या पूछा था? तो इसमें पूछा था कि मेंडल के मेंडल ने अपने अध्ययन के लिए मटर के पौधों को क्या क्यों चुना था। जो मेंडल था तो उसने जो अपने एक्सपेरिमेंट जो किए थे तो मटर के पौधे पर ही क्यों किए थे। तो ये आपको शॉर्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर देना है। अब बात करते हैं दूसरा। दूसरा है कि पूर्व संकरण एवं परीक्षण संकरण में अंतर स्पष्ट कीजिए। मतलब पूर्व संकरण और परीक्षण संकरण में अंतर बताना है आपको, एक एक अंतर देना है इसमें, या दो दो दे सकते हैं। अब बात करते हैं तीसरा। तीसरा कि काई वर्ग परीक्षण पर एक टिप्पणी लिखिए। जो काई वर्ग होता है उस पर परीक्षण पर एक टिप्पणी लिखनी है। बात करते हैं प्रश्न नंबर चार की। चार है कि परिवर्तन जिसे म्यूटेजन पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है, जिसे म्यूटेजन भी कहते हैं, उस पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। और पांचवा है कि न्यूनता पर एक जो न्यूनता होती है उस पर एक टिप्पणी लिख-, लिखनी है। तो ये आपके सब आपकी बुक में मिल जाएंगे क्वेश्चन, बहुत शॉर्ट बहुत हल्के क्वेश्चन है ये।
तो अब बात करते हैं हम खंड ब की। तो खंड ब में जो सेक्शन नंबर बी है उसमें बात करते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न। तो लघु उत्तरीय में आपके लिए जो दिए हुए होंगे, तो आपके लिए तीन क्वेश्चन दिए हुए होंगे लघु में, लेकिन आपके लिए एक क्वेश्चन करना है जो कि एक दस नंबर का क्वेश्चन होगा और 200 वर्ड में कम से कम होना चाहिए। तो ये रहा एक प्रश्न आपको करना है, दीजिए, और दस अंक का होगा और जी 200 शब्दों में होना चाहिए। अब बात करते हैं इसमें कि छठा प्रश्न कैसा था। तो लघु के क्वेश्चन है ये। तो आनुवांशिक कूट एवं इसके गुणों पर एक विस्तृत टिप्पणी, मतलब जो आनुवांशिक कूट है उसके गुणों पर एक विस्तृत टिप्पणी देनी है आपके लिए। दूसरा है कि मात्रात्मक एवं गुणात्मक लक्षणों में अंतर बताना, तो ये भी बहुत हल्का क्वेश्चन है। और मात्रात्मक और गुणात्मक इनमें लक्षणों के अंतर बताने हैं। और आठवां है कि कोशिका चक्र पर एक टिप्पणी लिखनी है, जो कोशिका चक्र होती है उस पर एक टिप्पणी लिखनी है। तो ये आपके तीन क्वेश्चन थे, तीन में से आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना है। अब बात करते हैं, तो ये आपके लघु उत्तरीय हो जाते हैं। अब बात करते हैं विस्तृत क्वेश्चन, मतलब खंड स पे। तो जो विस्तृत क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो इसमें आपके लिए जो दिए हुए हैं वो दो क्वेश्चन करने हैं आपके लिए, जो कि एक क्वेश्चन पंद्रह नंबर का होगा। दो क्वेश्चन करने हैं और एक पंद्रह नंबर का होगा। अगर आपका तीन घंटे का होता तो आपके लिए तीन क्वेश्चन करने होते, जो कि एक दस नंबर का क्वेश्चन होता आपका। तो इस प्रकार ये कम कर दिए गए हैं कोविड नाइन्टीन की वजह से। तो बात करते हैं प्रश्न नंबर नौ की। तो नौ है आपका कि उचित उदाहरण देते हुए मात्रात्मक लक्षणों की वंशानुगति वंशानुगति को विस्तार से समझाइए। तो क्या है, उचित उदाहरण देते हुए, मतलब उदाहरण देते हुए मात्रात्मक लक्षणों की वंशानुगति बतानी है आपके लिए। तो एक प्रश्न तो ये हो जाता है आपका। दूसरा है ये दसवां। तो इसमें आपके लिए कुछ पॉइंटों में दे दी गई हैं, उनके अंतर बताने हैं आपके लिए। जैसे स्व एवं प्रेरित उत्परिवर्तन का अंतर बताना है, इन दोनों में स्व और प्रेरित उत्परिवर्तन में अंतर बताना है। फिर बी में दे रखा है आपको कि पादप कोशिका एवं जंतु कोशिका में अंतर बताना है। तो ये आपके दो दो नंबर के क्वेश्चन होंगे, दो से पाँच दिए होंगे तो ज़्यादा के होंगे और नहीं दो के तो होंगे ही। अब तीसरा है, तीसरा है इसमें कि स्थानांतरण एवं विनिमय में अंतर बताना है आपको, प्रोकैरियोटिक एवं यूकैरियोटिक कोशिकाओं में अंतर बताना है। तो ये आपके दस के हो जाते हैं खंड, तो इनमें आपको करना है। लेकिन आपको पूरे प, अगर आप पूरा करते हैं तो आपको पंद्रह नंबर मिलेंगे, अगर इनमें से कुछ छोड़ते हैं तो कम हो जाएंगे नंबर। तो अब बात करते हैं हम ग्यारह की। तो ग्यारह है कि बहुविकल्पी क्या है, बहुविकल्पी जो होता है वो क्या है, और उचित उदाहरण देते हुए बहुविकल्पी को विस्तार से समझाइए। मतलब उचित उदाहरण देना है और बहुविकल्पी को समझाना है कि क्या होता है। अब बात करते हैं बारह की। प्रश्न नंबर बारह है कि प्रोकैरियोटिक में प्रोटीन संश्लेषण की क्रियाविधि को विस्तार से समझाइए। जो प्रोकैरियोटिक होती है उसमें प्रोटीन संश्लेषण की क्रियाविधि बतानी है आपके लिए। अब बात करते हैं प्रश्न नंबर तेरह जो लास्ट क्वेश्चन है, तो गुणसूत्र में संरचनात्मक परिवर्तन क्या होते हैं। जो गुणसूत्र होते हैं तो उनमें संरचनात्मक मतलब परिवर्तन जो होते हैं वो किस प्रकार होते हैं, कैसे होते हैं, वो बताना है। और उचित आरेख की सहायता से प्रतिलोमन या स्थानांतरण को समझाएं, मतलब उसका प्रतिलोमन करके स्थानांतरण करके आपको विस्तार से बताना है। तो ये आपके क्वेश्चन हो जाते हैं दीर्घ के। तो ये आपके पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं दीर्घ में। दीर्घ में से आपको तीन क्वेश्चन करने होते हैं। अगर तीन घंटे का होता है, अगर दो डेढ़ घंटे का है तो आपके लिए दो क्वेश्चन करने होंगे, जो एक पंद्रह नंबर का होगा। अगर आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन, जैसे कि यहाँ पे हैं ये लघु उत्तरीय क्वेश्चन है ये तीन, अगर आपका तीन घंटे का क्वेश्चन होता है यहाँ पर तो आपके लिए दो क्वेश्चन करने होते, जो एक नंबर एक क्वेश्चन जो होता वो आपको पाँच नंबर का होता। अब शॉर्ट में हमने आपको बता ही दिया है। तो इसी तरह हमारे चैनल पर टोटल मतलब ऑल बीएससी के साथ में सेमेस्टर तक आपको सारे पेपर मिल जाएंगे हमारे चैनल पर ही, तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप यहीं से आप अपनी पेपर देख सकते हैं और आपका पेपर में से ही फंसता है ज़्यादातर। आप पाँच क्वेश्चन पाँच साल के क्वेश्चन पेपर उठा लो, उनमें से ही लोट फेर के पूछा पूछते रहते हैं सवाल। तो आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तो बाय।